Hello everyone, welcome to my channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। दोस्तों आज आप लोगों के सामने स्टॉक लेके आ गया हूं RBL Bank. आपको पता ही है RBL Bank के अंदर हम लोगों ने 190 लेवल पे एंट्री ले चुके हैं और स्टॉक रिवर्सल जाता हुआ भी फाइव रुपीज़ के हिसाब से जो भी एवरेज करें हैं दोस्तों, आज के दिन भी सभी लोग प्रॉफिट में ही हैं दोस्तों। क्योंकि देखिए जो भी हम लोगों ने फाइव रुपीज़ सेवन रुपीज़ की एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन कर रहे थे और मेंटेन करते हुए स्टॉक रिवर्सल जाता हुआ भी हम लोग बैक सपोर्ट के लिए कैपिटल लेके चल रहे थे। देखिए बैक सपोर्ट का कैपिटल भी हमें काम आया है, ऊपर से स्ट्रैटेजी भी काम आया है। हम लोग इसके अंदर अभी के लिए तो प्रॉफिट में है क्योंकि हमारा 177.50 पैसा के ऊपर ही हमारा ओवरऑल एवरेज बन चुका है दोस्तों। शॉर्ट टर्म के लिए तो दोस्तों इसके अंदर हमारा स्ट्रैटेजी मेंटेन नहीं हुआ क्योंकि 170 लेवल इसने टच नहीं किया है। 170.60 पैसा से ही स्टॉक रिवर्सल लेके ऊपर गया क्योंकि सभी को पता है कि अगर स्टॉक 170 लेवल ब्रेक करता है तो नीचे जाएगा, इसलिए दोस्तों स्टॉक ऊपर ही ट्रेड कर रहा है। अब देखिए हम लोग किधर प्रॉफिट बुकिंग करें, अगर हम लोग जो बाइंग प्राइस पे लिए हैं वही बाइंग प्राइस के पास प्रॉफिट बुक करें या हमें नॉर्मल प्रॉफिट में भी एग्जिट होना है, आज के वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूँ। और ये भी बताने वाला हूँ कि ओवरऑल एग्जिट करें या स्टॉक को होल्ड करके चले डबल प्रॉफिट के लिए, ये भी आज के वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों। वीडियो आखिरी तक देखिए, इन्फॉर्मेशन मिस हो जाएंगे तो देखिए RBL Bank के अंदर कुछ भी हो सकता है दोस्तों, इन्फॉर्मेशन मिस मत होइए, करेक्ट लेवल देखिए, करेक्ट स्ट्रैटेजी मेंटेन करिए। अगर आप पहली बार मेरे यूट्यूब चैनल पे आए हैं और आप पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो दोस्तों मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन को हिट करके नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए। आज का दिन है फिफ्टींथ सितंबर 2020 ट्यूसडे। RBL Bank का क्लोजिंग प्राइस है 183.95 पैसा। आज इसका डे हाई है 184.65 पैसा, डे लो है 179.50 पैसा। दोस्तों स्टॉक 170.60 पैसा के नज़दीक तक गया था। हम लोगों ने सेवन रुपीज़ के हिसाब से एवरेज 173 पे कराए, फाइव रुपीज़ के हिसाब से एवरेज 175 तक भी करे हैं। हमारे ओवरऑल एवरेज सेवन रुपीज़ के अकॉर्डिंग भी देख लिए तो 177 के लेवल तक हमारे सेवन रुपीज़ के एवरेजेस है और हमारे 177.50 पैसा के ऊपर हमारा फाइव रुपीज़ के हिसाब से एवरेज है। आज के दिन भी हम लोग प्रॉफिट में ही है दोस्तों, नॉर्मल प्रॉफिट में है। हम लोग सभी लोग दोस्तों जो सेवन रुपीज़ के हिसाब से एवरेज करे हैं, नाइन फाइव रुपीज़ के हिसाब से एवरेज करें, हम सभी लोग 190 के पास ही एग्जिट होंगे डबल प्रॉफिट में। अभी जो भी इसे शॉर्ट टर्म के लिए होल्ड कर रहे हैं स्टॉक दोस्तों, हमारा एवरेज 170 पे नहीं बना है, इसके लिए हम लोग इसे शॉर्ट टर्म में नॉर्मल प्रॉफिट में ही एग्जिट करेंगे। अगर 170 पे एवरेज बनता तो मिडिल एवरेज आपका 180 बनता। अगर 180 के ऊपर भी स्टॉक जाने लगा, जो आप 210 पे एग्जिट कर रहे थे, आप वो 200 पे भी एग्जिट कर सकते हैं, जो हमें नॉर्मल प्रॉफिट होती थी शॉर्ट टर्म टारगेट्स पे। आज के दिन जो भी इसके अंदर रिवर्सल आया है, जो भी इसके अंदर अपमूव आया है, इधर क्या है कंसोलिडेट करके स्टॉक ऊपर जाने वाला है, यहाँ से रिवर्सल गया तो क्या मेंटेन करेंगे, यही आज के दिन वीडियो में बताने वाला हूँ कैंडल चार्ट एनालिसिस करते हुए। तो चलिए आगे बढ़ जाते हैं कैंडल चार्ट पे। ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन लिंक में लिंक है, लिंक को हिट करिए और ज्वाइन करिए मेरा telegram channel for intraday live tips and stock market updates के लिए। आप सभी को और एक बात बताना चाहता हूं दोस्तों, आप लोगों के लिए मैं हेल्पफुल होने के लिए दोस्तों Instagram का पेज भी लेके आ गया हूँ। लाइव मार्केट के ज़्यादातर एक जगह पे अटक जाते हैं, स्टॉक प्राइस से निकल नहीं पाते, स्टॉप लॉस समझ में नहीं आता है, टारगेट समझ में नहीं आते, ज़्यादातर प्रॉब्लम्स होती ही रहती है। इसके लिए लाइव मार्केट में भी आप लोगों के साथ मैं रह सकूँ, इसीलिए मैंने Hyper Trade SB का Instagram पेज लेके आ गया हूँ। वो Instagram पेज का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब चलिए आगे बढ़ जाते हैं कैंडल चार्ट एनालिसिस के ऊपर। दोस्तों जो हमारा 210 का रेंज था, हम लोगों ने जब बाइंग किया था, इसके हिसाब से आप सभी को मैंने क्या कहा था दोस्तों, इधर 190 पे एवरेज करेंगे और 170 पे एवरेज करेंगे। देखिए 190 पे हमारा ऑलरेडी एवरेज हो चुका है, मिड रेंज एवरेज हमारा 200 हो चुका है। अगर इधर 170 पे एवरेज होता तो हमारा 190 मिड रेंज एवरेज होता। जो 210 पे एंट्री करे हैं 190 पे ओवरऑल एवरेज बनता। यहाँ से स्टॉक ऊपर जाने लगा तो भी आप सभी को 210 जाते हुए डबल प्रॉफिट ही होता है दोस्तों। जो भी 210 पे एंट्री लिए हैं, 190 पे एंट्री लिए हैं, थोड़ा रुकिए। जो मैंने 174, 170 जिधर भी आप सभी को मैंने 172 एंट्री कराया, 170 नहीं दोस्तों, 172, 173 स्टॉक जाते हुए वीडियो अपलोड करके आप सभी को जो मैंने एंट्री कराया, थोड़ा सब्र रखिए, आप सभी 190 पे रिटर्न एग्जिट हो सकते हैं, डोंट वरी। अगर आप नॉर्मल प्रॉफिट में भी एग्जिट होना चाहते हैं, जो 190 से 210 तक हमारे लेवल पे मिलते हैं, आप नॉर्मल प्रॉफिट में भी कल के दिन 185 के पास एग्जिट हो जा सकते हैं, वरना थोड़ा सब्र करिए दोस्तों, पेशेंस रखिए, पेशेंस डेफिनेटली पे करता है, ये बात मैं आपको कभी भी बताते आता हूँ हर वीडियो में। अभी तक हम लोगों ने double profit, normal profit RBL bank पे कमाई आई है, आगे चल के भी कमाते ही रहेंगे। अब 190 पे बेफिक्र एग्जिट हो जा सकते हैं दोस्तों। और हम लोग जो ये हफ्ते के लिए 11 तारीख यानी फ्राइडे के दिन जब मैंने वीडियो अपलोड किया था और मैंने जो 8 तारीख, 7 तारीख या 8 तारीख वीडियो अपलोड कर दिया था, एक ही बात कहा था कि नेक्स्ट वीक के हिसाब से हमारे टारगेट्स होंगे 186 और 188 टारगेट्स होंगे। देखिए 188 तो टारगेट्स हमारे अचीव नहीं हुए हैं और 186 के लेवल को जाके स्टॉक ने रिवर्सल लिया है दोस्तों। तो देखिए हमारे वीकली टारगेट्स ऑलरेडी अचीव हो चुके हैं। जो भी हमारे इसके अंदर 188 के टारगेट्स है ये भी अचीव होंगे। अगर ये यही हफ्ते में 190 लेवल भी टच कर रहा है, हम लोग इधर डबल प्रॉफिट से एग्जिट हो जाएंगे दोस्तों। अगर आप नॉर्मल प्रॉफिट में भी एग्जिट होना चाहते हैं तो नॉर्मल प्रॉफिट में भी बेफिक्र से आप 188, 186, कल के दिन 185 भी जाता हुआ दिखा स्टॉक, कल के दिन भी आप एग्जिट हो जा सकते हैं। और जो 170 लेवल पे मैंने एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करने के लिए, लिए कही थी शॉर्ट टर्म टारगेट्स के लिए, आप 170 पे भी एवरेज करिए दोस्तों, 190 ओवरऑल एवरेज बन जाएगा। ये हमारा लास्ट फाइनल एवरेज स्ट्रैटेजी होगा हम लोग जो मेंटेन करेंगे। 170 के नीचे कैपिटल नहीं लगाएंगे दोस्तों, डायरेक्ट हम लोग लगाएंगे तो इसको फाइनल एवरेज करने के लिए जो हम लोग ने बैकअप कैपिटल निकाला है 140 पे ही हम लोग एवरेज करेंगे इसे। अब चलिए मैं वीडियो के अंदर आगे बढ़ जाता हूं कल के लिए intraday tips बताने के लिए। दोस्तों आज के दिन यानी फिफ्टींथ सितंबर 2020 ट्यूसडे RBL Bank का क्लोजिंग प्राइस है 183.95 पैसा। आज देखिए ये जो मैं टारगेट निकाला हूँ सिक्सटीन्थ वेडनेसडे सितंबर 2020 यानी कल के लिए। कल के दिन बाइंग का पोजीशन बने, सेलिंग का पोजीशन बने, आप मेरे टारगेट बेफिक्र से लेके चल सकते हैं, क्योंकि जो मैंने इसके अंदर प्राइस एक्शन बनता है RBL Bank के अंदर उसके अकॉर्डिंग आप लोगों के लिए इंट्राडे टारगेट निकाले हैं कल मार्केट में ट्रेड करने के लिए। आप देख भी सकते हैं 186.40 पैसा और 179.10 पैसा। अगर आप इसके अंदर पहले टारगेट पे भी ट्रेड करेंगे तो आपको इसके अंदर प्रॉफिट होनी ही है। और आप कैसे ट्रेड करें पहले सेकंड टारगेट पे, ज़्यादातर सभी को कंफ्यूजन होता है। तो देखिए इधर 50 क्वांटिटी 50 क्वांटिटी यानी 50% 50% के हिसाब से ट्रेड करिए या 75 25 के हिसाब से भी आप ट्रेड करके चल सकते हैं दोस्तों। कल मार्केट में ट्रेड करने के लिए आप अभी स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए। और एक बात स्ट्रिक्टली बता रहा हूं दोस्तों, और ये मेरे तरफ से हम्बल रिक्वेस्ट भी समझिए, अगर आप मेरे बाइंग एंड सेलिंग पोजीशन पे ट्रेड कर रहे हैं तो स्टॉप लॉस टारगेट लगा के चलिए। स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट हिट हो रहा है तो कितना प्रॉफिट हो रहा है, आपको खुद समझ में आ जाएगा।